सेकिंड क्लास कैसे हैं आप बच्चों चले जी के निकालिए आज आपका है होली प्लेश देखिए आपको यहाँ पर यह पवीत्र होली प्लेश का मतलब होता है पवीत्र इस्तानों के क्या दे रखिया है पिच्चेज दे रखिया है और साथ में क्या दे रखा है लेटर्स दिख रहा है ना बॉक्स के अंदर A, B, C, D, E, F और यहाँ पर जो होली प्लेश है उनके नेम दे रखिया है आपने क्या करना है जो यह होली प्लेश है के नाम है उनके यहाँ पर क्या दे रखा है उसके अंदर आपने क्या करना है जो लेटर्स कोड है जैसे की A, B, C, D यह उसके अंदर आपने लिखना है जैसे की यहाँ पर आपका गोल्डन टेम्पल आपका कहाँ पर है आप ढूंड़े कहाँ पर है यह A नंबर पर तो आप नाम में जाएंगे गोल्डन टेम्पल कहाँ पर दिख रहा है आपको यह तो आपने A को कहाँ पर लिखना है सरकिल के अंदर चलिए आप कॉपी में करते हैं इसको कॉपी में क्या करना आपने डे क्लास वर्क और डेट जरूर डालेगा लेजन का नाम होली प्लेज उसके बाश और दा पजल्स यूजिंग दा लेटर्स कोड उनाव दा नेम ऑफ दा होली प्लेज ओके देखिए अब आपका सबसे पहले A में जो पिक्चर्स आपको दीखी A में जो पिक्चर्स सबसे पहले पिक्चर्स किसकी है? A जो A वाला है तो कौन सा यह? गोल्डन टैम्पल आप देखते हैं गोल्डन टैम्पल आपका कहां पर? यहां पर तो आप क्या लिखेंगे? A, जो मैंने circle के अंदर लिखा है, उसके बाद B, B वाली pictures को देखे, ये, ये वाली कौन सी है, B, अब B वाली pictures का नाम ढूंड़े, जो holy place है, क्या है, अजमे सरीव, ओके, अब आप देखे, अजमे सरीव कहां पर, यहां पर, देखे, तो आपने क्या करना है, code B लिखना उसमें, फिर C में कौन सी वाली है, कौन सा वाला है C, Sun Temple, अब देखते हैं पीछे, Sun Temple, आपने यह ढूंड़ना है, यहां पर उसका code लिखना है, फिर D में देखिए, D में आपका किसका है, वेलन करनी चर्च, अब आप ढूंड़े कहां पर यह, यह, फर्स्ट में, तो आपने क्या करना है, देखे, code D डालना है, फिर आपका E, E वाला आपका देखे, किस, Holy Place, की पिक्चर्स बनी है, तो आप ढूंड़े कौन सा है हो, तिरू माला टेमपल, आप ढूंड़े तिरू माला टेमपल, आपका कहां पर देखे, यह, तिरू माला टेमपल, तो यहां पर आप लिखे, E, code E, फिर आप देखे, यह वाला, कौन सा टेमपल, कौन सा होली प्लेश दिख रहा आपका, अमनाद कैप, अमनाद कैप देखे, पिछे दूनते किस में है, यहां पर, तो आपने क्या लिखना है, code E, ओके, आपने इस प्रकार इसको करना है, आया समझे में, चलिए, अब आप कीजिए, अच्छी अच्छी राइटिंग में करना, ओके बच्छो, चलिए, आपके बच्छी अच्छी अच्छी प्रकार इसको करना है,